नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Better Zindgi में। दोस्तों, जिसके गले में होता है ये जड़, वह व्यक्ति धनवान बन जाता है। स्वयं भगवान विष्णु ने इस जड़ की प्रशंसा की है एवं इसे दुर्भाग्य दूर करने का चाबी भी बताया है। तो मित्रों, अपने फ़ायदे के लिए आज का जो वीडियो है पूरा ज़रूर देखना, आप भी इस जड़ को प्राप्त कर सकेंगे और लाभ उठा सकेंगे। तो दोस्तों, ये जड़ है tulsi का जड़। जी हाँ मित्रों, tulsi के जड़ से दुर्भाग्य दूर करने वाला सबसे सरल आज आसान विधि बताऊंगा। और tulsi का जो जड़ है, इसके छाया की नीचे स्वयं भगवान विष्णु निवास करते हैं और भगवान विष्णु भी tulsi के पौधे की प्रशंसा करते हैं। दोस्तों, भगवान विष्णु को अगर आप छप्पन प्रकार के भोग बिना tulsi के लगाते हैं तब भी स्वीकार नहीं करते हैं। tulsi को हिंदू धर्म में काफ़ी पूज्य भी माना जाता है और इसे काफ़ी पवित्र पौधा मानते हैं और ये हमारे लिए माता के समान है। हमारे घर की नकारात्मक शांति को दूर कर हमारे घर में खुशियाँ लाता है। दोस्तों, आपको मैं घर में धन प्राप्ति करने वाले सबसे सरल उपाय बताऊंगा। मित्रों, धन वैभव के साथ आपके शरीर को निरोग रखता है और नकारात्मक शक्ति को दूर करता है। इससे पहले आप चाहते हैं कि इस प्रकार की जानकारी आपको आने वाले समय में मिलती रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो दोस्तों, अगर आप अपनी किसी दोष को शांत करना चाहते हैं, जैसे शनि दोष हो या फिर और किसी प्रकार का दोष हो, तो दोस्तों इसके जड़ को ताबीज़ में भरकर सभी प्रकार के दोष दूर हो जाते हैं। दूसरा, अगर आप tulsi की जड़ में जल अर्पित करते हैं तो भी आपके दोष दूर हो जाते हैं। नकारात्मक शक्ति को अगर tulsi की जड़ को आप अगर इसकी माला बनाकर पहनते हैं तो ये नकारात्मक शक्ति को सोख लेता है और शून्य कर देता है। tulsi और बेल ये एकमात्र ऐसा पौधा है जो कि नकारात्मक शक्ति को सोखता है और अपने अंदर इसे समाहित करने के लिए शून्य कर देता है। tulsi की जड़ आप अगर मुख्य द्वार पर लटका देते हैं तो घर का बंधन हो जाता है, कोई भी नकारात्मक शक्ति घर पे नहीं आ पाती। तो इस प्रकार की जो जानकारी हमेशा काम आती हैं। तो दोस्तों, इसके जड़ को चांदी के ताबीज़ में पहन लेने से घर में धन की प्राप्ति होती है, क्योंकि इसमें भगवान विष्णु के साथ साथ माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।